Good morning everyone, welcome to civil services study practice set number ये 258 है। ये test series R O A R O के लिए चल रही है। प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम जीएस के प्रश्नों पर। इस टेस्ट सीरीज़ की Playlist बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर 258 तक पहुँच सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टेस्ट। तो क्वेश्चन नंबर वन है ये वर्ल्ड ज्योग्राफी का। निम्नलिखित में से कौन से देश बाल्टिक सागर के साथ सीमा साझा करते हैं? डेनमार्क, रूस, बेलारूस, जर्मनी। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चुनाव कीजिए। देखिए, बाल्टिक सागर हो गया, लाल सागर हो गया, काला सागर हो गया, कैस्पियन सागर हो गया, भूमध्य सागर हो गया, ठीक है, कर्क रेखा, मकर रेखा और भूमध्य रेखा, ये जितनी भी रेखाएँ हैं, जितने भी सागर, महासागर, ठीक है, कौन-कौन से देश कोस्टल एरिया या अपनी तटीय सीमा बनाते हैं, ये सब पता होना चाहिए, ये पूछा जाता है एग्जाम में। तो बाल्टिक सागर जो कि है यूरोप में, तो बाल्टिक सागर से जितने भी देश इसके चारों तरफ फैले होंगे वो इसके साथ अपनी सीमा साझा करते होंगे। तो डेनमार्क बाल्टिक सागर के साथ अपनी तटीय सीमा साझा करता है, रूस भी करता है, जर्मनी भी करता है, बेलारूस नहीं करता है, तो बेलारूस जो है एलिमिनेट हो जाएगा। तो जहाँ जहाँ तीन है उसको हटा दीजिए, इसका आंसर हो जाएगा वन टू फोर। ये देखिए, ये है बाल्टिक सागर, बाल्टिक सी। तो स्वीडन भी इससे लगा है और बाल्टिक सागर का पानी यहाँ तक भी तो गया है, तो डेनमार्क भी लगा है, नॉर्वे भी लगा है, ये देखिए जर्मनी है, पोलैंड भी लगा है, लिथुआनिया लगा है, लातविया लगा है, एस्टोनिया लगा है, और इसका पानी यहाँ तक चला गया, तो रूस भी लगा है और ऊपर फिनलैंड भी लगा है। ये बीच में एक खाड़ी बन गई है, तो यह है फिनलैंड की खाड़ी। अब बेलारूस की स्थिति कहाँ पर है? बेलारूस की स्थिति है यहाँ पर, यानी बेलारूस को बाल्टिक सागर से किस देश की स्थलीय सीमा नहीं लगने दे रही है? लिथुआनिया बीच में आ जा रहा है और पोलैंड बीच में आ जा रहा है। और यूक्रेन पूछ लेता है यूक्रेन, तो यूक्रेन तो इसके और नीचे है यहाँ पर, यूक्रेन की स्थिति यहाँ पर है, तो यूक्रेन भी नहीं लगता है बाल्टिक सागर से, तो याद रखिएगा इस चीज़ को। देखिए बाल्टिक सागर जो है उत्तरी यूरोप का एक सागर है जो लगभग सभी ओर से ज़मीन से घिरा है, और इसके उत्तर में स्कैंडिनेवियाई प्रायद्वीप यानी स्वीडन, ठीक है, उत्तर पूर्व में फिनलैंड, पूरब में एस्टोनिया, रूस, लातविया, लिथुआनिया, लातविया, पश्चिम में नॉर्वे है, दक्षिण में पोलैंड है और दक्षिण पश्चिम में डेनमार्क और जर्मनी जो है, ये सारे के सारे देश तटीय सीमा बनाते हैं बाल्टिक सागर से।
ये इंडियन पॉलिटी का प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर टू है, निम्नलिखित में से कौन से अर्ध न्यायिक निकाय हैं? वित्त आयोग, राष्ट्रीय हरित अधिकरण, लोक अदालत। अर्ध न्यायिक न्याय निकाय यानी क्वासी जुडिशियल बॉडी। वित्त आयोग यानी फाइनेंस कमीशन एक अर्ध न्यायिक निकाय है। राष्ट्रीय हरित अधिकरण यानी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल भी एक अर्ध न्यायिक निकाय है। लोक अदालत यानी पब्लिक कोर्ट भी एक अर्ध न्यायिक निकाय है। ये तीनों के तीनों अर्ध न्यायिक निकाय यानी क्वासी जुडिशियल बॉडी हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा वन टू थ्री डी। देखिए, एक अर्ध न्यायिक निकाय एक न्यायालय या विधायिका के अलावा सरकार का एक अंग है जो निजी पार्टियों के अधिकारों को निर्णय या नियम के माध्यम से प्रभावित करता है। अर्ध न्यायिक निकाय न्यायपालिका के विशिष्ट मामलों को निपटाने में भागीदार बनकर न्यायपालिका के कार्यभार को साझा करके अपना योगदान देते हैं। भारत में जो भी अर्ध न्यायिक निकाय हैं उनके कुछ एग्जाम्पल नीचे दिए हैं, जैसे कि राष्ट्रीय हरित अधिकरण यानी एनजीटी, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, केंद्रीय सूचना आयोग, सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन, लोक अदालत, पब्लिक कोर्ट, फाइनेंस कमीशन यानी वित्त आयोग और राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग यानी national consumer dispute redressal commission. और क्या क्या, आयकर अपीलीय न्यायाधिकरण, इनकम टैक्स अपीलिएट ट्रिब्यूनल, ये जो हैं इतने क्वासी जुडिशियल हैं भारत में, अर्ध न्यायिक निकाय है। तीसरा प्रश्न है, सिक्कों को डिजाइन करने और ढालने का अधिकार किसके पास है? केवल भारतीय रिजर्व बैंक के पास, केवल केंद्र सरकार के पास, भारतीय रिजर्व बैंक और केंद्र सरकार दोनों, केवल वित्त मंत्रालय के पास। सिक्कों को डिजाइन करने और ढालने की बात कर रहा है तो इसका जो अधिकार है केवल सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है, केंद्र सरकार के पास है। अगर नोट की बात करें तो भारतीय रिजर्व बैंक और केंद्र सरकार दोनों। देखिए, सिक्का अधिनियम 2011 केवल केंद्र सरकार को विभिन्न मूल वर्ग के सिक्कों को डिजाइन करने और ढालने की शक्ति देता है और भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई और केंद्र सरकार बैंक नोटों के डिजाइन एवं स्वरूप में बदलाव का फैसला करते हैं। नंबर फोर है, भारत में उत्पादित कॉफ़ी की किस्मों को पहचानिए। Typica, Ontario, Arabica robusta, Hwangho, Mekong, Lal Sindhi Jersey. Lal Sindhi Jersey ये तो गाय की नस्ल है, इसको हटा दो। हुआंगो नदी को चीन का शोक कहा जाता है और मेकांग, हुआंगो ये दोनों नदियाँ हैं। टिटिका, ओंटारियो ये झीलें हैं। तो अरेबिका रोबस्टा ये कॉफ़ी की किस्में हैं, बी है इसका आंसर।
देखिए, भारत में उत्पादित कॉफ़ी के प्रकार अरेबिका, रोबस्टा। अरेबिका का जो बाजार मूल्य है वो ऊँचा होता है, उच्च होता है, जबकि रोबस्टा की कुल उत्पादन में बहत्तर प्रतिशत की हिस्सेदारी है। नंबर फाइव पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का प्रमुख उद्योग नहीं है? जो भारत के आठ प्रमुख उद्योग हैं उनमें कौन शामिल नहीं है इसमें? कोयला, सीमेंट, बिजली, फार्मास्यूटिकल्स। कोयला है, सीमेंट है, बिजली है, फार्मास्यूटिकल्स नहीं है, डी है इसका आंसर। देखिए, भारत के आठ प्रमुख उद्योग क्षेत्र हैं जो देश के औद्योगिक उत्पादन की नींव बनाते हैं। इन उद्योगों में कोयला है, कच्चा तेल है, प्राकृतिक गैस, रिफाइनरी उत्पाद, उर्वरक, स्टील, सीमेंट और बिजली शामिल है। तो फार्मास्यूटिकल्स आठ प्रमुख उत्पादों उत्पादों उद्योगों का हिस्सा नहीं है, तो डी आंसर है। और ये जो है ना, ये आठों के आठ देश के समग्र आर्थिक विकास, रोजगार के अवसर उत्पन्न करने और देश की जीडीपी में योगदान करने के लिए महत्वपूर्ण है। नंबर सिक्स पर आ जाइए, कंपनी अधिनियम 2013 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। यह कंपनी के निगमन, उत्तरदायित्व, निदेशकों और विघटन को नियंत्रित करता है, कंपनी अधिनियम 2013। और इस अधिनियम में वन पर्सन कंपनी नामक एक नया शब्द शामिल किया गया है क्या? बिल्कुल ये करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। देखिए, कंपनी अधिनियम 2013 यह कंपनी के निगमन, उत्तरदायित्व, निदेशकों और विघटन को नियंत्रित करता है, तो पहला करेक्ट है। और इसे उनतीस अध्यायों में विभाजित किया गया है, जिसमें पूर्व कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन की छः सौ अट्ठावन धाराओं की तुलना में 470 धाराएँ और सात अनुसूचियां हैं। इस अधिनियम में वन पर्सन कंपनी नामक एक नया शब्द शामिल किया गया है, तो दूसरा भी करेक्ट है। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर सेवन, पश्चिमी विक्षोभ के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। पश्चिमी विक्षोभ यानी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, तीन स्टेटमेंट कौन सा सही होगा इसमें? देखिए, यह भूमध्य सागरीय क्षेत्र में उत्पन्न होने वाले चक्रवाती तूफानों की एक श्रृंखला है। यह हिमपात का प्राथमिक स्रोत है जो शीत ऋतु के दौरान हिमालय के ग्लेशियरों में वृद्धि करता है। पश्चिमी विक्षोभ की अनुपस्थिति के कारण उत्तर भारतीय मैदानी इलाकों में दिसंबर 2022 में भीषण शीतलहर और ठंडे दिनों का अनुभव हुआ था। बिल्कुल, जितनी बर्फबारी हुई थी काफ़ी सालों के बाद हुई इतनी, हर जगह बर्फ़ ही बर्फ़, और इस बार जो मानसून आया तो बाढ़ ही बाढ़। ये करेक्ट है फिलहाल तीनों के तीनों स्टेटमेंट, डी है इसका आंसर। सब कुछ क्लाइमेट चेंज की वजह से हो रहा है।
देखिए, पश्चिमी विक्षोभ यानी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है और प्रश्न बनते हैं इससे एग्जाम में। चक्रवाती तूफानों की एक श्रृंखला है पश्चिमी विक्षोभ, जो भूमध्य सागरीय क्षेत्र में उत्पन्न होते हैं। ये 9000 किलोमीटर की दूरी, 9000 किलोमीटर से अधिक की दूरी तय करके भारत पहुँचते हैं और यह उत्तर पश्चिम भारत में शीत ऋतु में वर्षा के लिए उत्तरदायी है, तो पहला सही है। और पश्चिमी विक्षोभ भूमध्य सागर, काला सागर, कैस्पियन सागर से आर्द्रता ग्रहण करते हैं। इन तीनों के नाम याद रखिएगा, भूमध्य सागर, काला सागर और कैस्पियन सागर से आर्द्रता ग्रहण कर रहा है। और पश्चिमी हिमालय से टकराने से पहले ये ईरान और अफगानिस्तान के ऊपर से गुजरता है। ठीक है, तूफान प्रणाली जो है पूरे वर्ष में मौजूद होती है इसकी, और मुख्य रूप से दिसंबर से अप्रैल के बीच ये भारत को प्रभावित करते हैं पश्चिमी विक्षोभ, क्योंकि उष्णकटिबंधीय पछुआ जेट स्ट्रीम का प्रक्षेप वक्र शीत ऋतु के महीनों के दौरान हिमालय क्षेत्र में स्थानांतरित हो जाता है। तो आर्द्रता कहाँ से ग्रहण कर रहे हैं ये? भूमध्य सागर, काला सागर, कैस्पियन सागर से। और मुख्य रूप से भारत को कब प्रभावित कर रहे हैं? दिसंबर से अप्रैल के बीच में, अधिकतर दिसंबर और जनवरी में ही। पश्चिमी विक्षोभ हिमा हिमपात का प्राथमिक स्रोत है जो शीत ऋतु के दौरान हिमालय के ग्लेशियर में वृद्धि करता है। तो दूसरा वाला भी करेक्ट हो गया, ऊपर पहला भी सही हो गया और तीसरा भी सही है। देखिए, ये जो ग्लेशियर है वो गंगा, सिंधु, यमुना जैसी प्रमुख हिमालयी नदियों के साथ साथ असंख्य पर्वतीय झरनों और नदियों का पोषण करते हैं। पश्चिमी विक्षोभ की अनुपस्थिति के कारण उत्तर भारतीय मैदानी इलाकों में दिसंबर 2022 में दिसंबर 2022 और अधिकांश जनवरी 2023 में हिमालय से बहने वाली ठंडी उत्तरी हवाओं के कारण शीतलहर और ठंडे दिनों का अनुभव किया गया था। तो थर्ड वाला भी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। परमाणु अप्रसार संधि एनपीटी यानी न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफेरेशन ट्रिटी कब लागू हुई है? कब लागू हुई? 1970, 1960, 1980, 1990। यह हुई 1970, 1970 में। ए है इसका आंसर। परमाणु अप्रसार संधि यानी nuclear non proliferation treaty NPT एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है जिसका उद्देश्य है परमाणु हथियारों और हथियार प्रौद्योगिकी के प्रसार को रोकना, परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण उपयोग को बढ़ावा देना तथा निःशस्त्रीकरण के लक्ष्य को आगे बढ़ाना। इस संधि पर वर्ष 1968 में हस्ताक्षर किए गए और यह संधि वर्ष 1970 में लागू हुई थी। वर्तमान में इसके सदस्य देशों की संख्या एक सौ इक्यानवे। भारत इस संधि का सदस्य नहीं है और अतीत में अपने परमाणु हथियार कार्यक्रम के लिए अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबंधों का सामना कर चुका है।
ये इकोनॉमिक्स का प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित तरल परिसंपत्तियों पर विचार कीजिए। बैंकों के पास मांग जमा, बैंकों के पास सावधि जमा, बैंकों में बचत जमा, मुद्रा। तरलता के घटते क्रम में इन परिसंपत्तियों का सही क्रम क्या होगा? डिक्रीजिंग ऑर्डर में रखना है। The correct order of these assets in decreasing order of liquidity is क्या होगी? सबसे पहले तो पैसा ही चाहिए, ठीक है, मुद्रा ही चाहिए, करेंसी सबसे पहले आ जाएगा। तो करेंसी आ जाएगा सबसे पहले, मुद्रा, और मुद्रा जो है वो बैंकों के पास जमा, तो फोर के बाद हो गया वन, तो हो गया आंसर मिल गया चार एक तीन दो। करेंसी यानी मुद्रा, मुद्रा जो है वो बैंकों के पास जमा, उसके बाद बैंकों में बचत जमा तीसरा, और सबसे लास्ट में आ जाएगा बैंकों के पास सावधि जमा यानी दूसरा, चार एक तीन दो। तो मुद्रा, मुद्रा जो है वो बैंकों के पास मांग जमा के रूप में, फिर उसके बाद बैंकों में बचत जमा, उस सबसे अंत में है बैंकों के पास सावधि जमा, यानी currency demand deposit with bank, उसके बाद सेविंग डिपॉजिट विद बैंक्स, और सबसे लास्ट में फिक्स डिपॉजिट विद बैंक्स। दसवां प्रश्न है, मौद्रिक नीति समिति यानी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की अध्यक्षता कौन करता है? प्रधानमंत्री, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, आरबीआई के गवर्नर, केंद्रीय वित्त मंत्री। मौद्रिक नीति समिति आरबीआई के गवर्नर बी। देखिए आरबीआई का गवर्नर जो है मौद्रिक नीति समिति यानी एमपीसी का पदेन अध्यक्ष होता है, और आरबीआई अधिनियम के प्रावधानों के अनुसार यह छह सदस्यीय समिति होती है जिसमें तीन सदस्य आरबीआई से होते हैं और अन्य तीन जो है केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। मौद्रिक नीति समिति की बैठकें वर्ष में कम से कम चार बार आयोजित की जाती हैं। यह प्रत्येक बैठक के बाद अपने निर्णय को प्रकाशित करती है। एमपीटी, एमपीसी। ग्यारहवां प्रश्न, इंडियन पॉलिटी का सीएजी यानी भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। कुछ पूछ ही ना है कि सही पूछना है गलत पूछना है, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा अपने को चारों के चारों स्टेटमेंट पढ़ने पड़ेंगे। तो सीएजी एक वैधानिक निकाय है, वह राष्ट्रपति के प्रसाद पयंत्र पद धारण करता है। पद पर बने रहने के बाद भारत सरकार या किसी भी राज्य के अधीन किसी और पद के लिए पात्र नहीं है। एक बार पद से सेवानिवृत्त होने यानी इस्तीफा देने के बाद वह केवल राज्य सरकार के अधीन पदभार ले सकता है। एक ही करेक्ट होगा इसमें तो। देखिए सीएजी इसको बोलते हैं इंग्लिश में comptroller and auditor general, Hindi में बोलते हैं भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, जो कि एक संवैधानिक निकाय है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। यहाँ लिखा है वैधानिक निकाय है, ये गलत है। राष्ट्रपति के प्रसाद पयंत्र पद धारण नहीं करता है, राष्ट्रपति के प्रदान प्रसाद पयंत्र तो राज्यों के राज्यपाल पद धारण करते हैं। केंद्र सरकार के मंत्रीगण और प्रधानमंत्री भी राष्ट्रपति के प्रसाद पयंत्र है। पद पर बने रहने के बाद भारत सरकार या किसी भी राज्य के अधीन किसी पद के लिए पात्र नहीं है, ये सी वाला स्टेटमेंट सही है। और एक बार पद से सेवानिवृत्त होने या इस्तीफा देने के बाद ना तो केंद्र सरकार ना ही राज्य सरकार के अधीन ये काम कर सकता है। तो केवल सी वाला स्टेटमेंट यहाँ सही हो गया। देखिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 148 में जो है सीएजी यानी भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक का प्रावधान है और ये एक संवैधानिक निकाय है, तो पहला सही हो गया। हाँ, पहला सही नहीं है क्योंकि वहाँ वैधानिक निकाय था। और यह एक स्वतंत्र कार्यालय का प्रावधान करता है। यह भारतीय लेखा परीक्षा और लेखा विभाग का प्रमुख और सार्वजनिक क्षेत्र का प्रमुख संरक्षक है। नियुक्ति की बात करें तो भारत के राष्ट्रपति द्वारा अपने हस्ताक्षर और मोहर के साथ इसकी नियुक्ति की जाती है। कार्यकाल की बात करें तो छः वर्ष की अवधि और पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले पूरा हो जाए अपने पद पर बना रहता है। निष्कासन की इसकी बात करें तो सीएजी को राष्ट्रपति द्वारा उसी आधार पर और उसी तरह से पद से हटाया जा सकता है जैसे किसी सुप्रीम कोर्ट के जज को हटाया जाता है, यानी वह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण नहीं करता, तो दूसरा वाला गलत है। दूसरे शब्दों में कहें तो उसे राष्ट्रपति द्वारा संसद के दोनों सदनों द्वारा विशेष बहुमत से पारित संकल्प के आधार पर या साबित कदाचार या अक्षमता के आधार पर ही पद से हटाया जा सकता है, यानी विशेष बहुमत की आवश्यकता होगी। एक बार सीएजी के पद से सेवानिवृत्त होने या इस्तीफा देने के बाद वह भारत सरकार या किसी भी राज्य सरकार के अधीन किसी भी कार्यालय का पदभार नहीं ले सकता, तो चौथा वाला भी गलत है, केवल सी वाला स्टेटमेंट सही है। बारह प्रश्न है, पांचवा आसियान भारत शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ? ढाका, नई दिल्ली, सिंगापुर, कुआलालंपुर। पांचवा आसियान भारत व्यापार शिखर सम्मेलन हुआ है मलेशिया में, यानी मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर, डी है इसका आंसर। पांचवा आसियान भारत व्यापार शिखर सम्मेलन 6 मार्च 2023 को मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर में हुआ। संस्थापक सदस्य Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand. और वर्तमान में आसियान के मेंबर की बात करें तो 10 मेंबर हैं इसमें, Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, Brunei, Laos, Myanmar, Cambodia, Vietnam. तेरह प्रश्न है, वर्तमान में सार्क के कितने सदस्य देश हैं? सार्क में वर्तमान में है 8 मेंबर, तो ए है इसका आंसर। देखिए, सार्क में 8 सदस्य देश शामिल हैं, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका। नंबर 14 पर आ जाइए, भारत के वित्त आयोग के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसका गठन प्रत्येक 5 वर्ष में भारत के राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। इसका मुख्य काम केंद्र और राज्यों के बीच करों के वितरण की सिफारिश करना है और वित्त आयोग की सिफारिश भारत सरकार के लिए बाध्यकारी है। देखिए, वित्त आयोग की सिफारिश भारत सरकार के लिए बाध्यकारी नहीं होती, तो केवल 1 और 2 ही इसका आंसर हो जाएगा।
जैसा कि आपको पता है, वित्त आयोग का गठन प्रत्येक पाँच वर्ष में भारत के राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। संविधान के अनुच्छेद 280 में इसका प्रावधान है, यानी वित्त आयोग या फाइनेंस कमीशन एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। वित्त आयोग का मुख्य काम केंद्र सरकार और राज्यों के बीच करों के वितरण की सिफारिश करना और यह भारत की संचित निधि से राज्यों को सहायता अनुदान पर भी सिफारिशें करता है। तो दूसरा वाला भी सही है, तीसरा गलत है क्योंकि वित्त आयोग की सिफारिशें भारत सरकार के लिए बाध्यकारी नहीं है। हालाँकि सरकार आमतौर पर आयोग की सिफारिशों को स्वीकार करती है और उन्हें अपने बजट और नीतियों में लागू करती है। नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए, ये करंट अफेयर्स का प्रश्न है। अप्रैल 2023 में कहाँ पर देश के पहले वाटर मेट्रो का संचालन शुरू किया गया? अहमदाबाद, गोरखपुर, कोची, केरल, चेन्नई। देश की पहली वाटर मेट्रो का संचालन शुरू हुआ है केरल के कोची में, तो बी है इसका आंसर। देखिए 25 अप्रैल 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने केरल के कोची में देश के पहले वाटर मेट्रो का उद्घाटन किया। तो केरल कोची का नाम याद रखिएगा। पंद्रह प्रश्न ऐड किए गए थे इस टेस्ट में, इनकी प्रैक्टिस आप एक से दो बार कर सकते हो। ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके फुल टेस्ट सीरीज प्राप्त कर सकते हो। धन्यवाद।